Guys, welcome to my YouTube channel. दोस्तों, आज हम टैली में fixed assets की एंट्री करना सीखेंगे। ये क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है और ज़्यादातर इस तरह के क्वेश्चन इंटरव्यू में पूछे जाते हैं कि अगर कोई कंपनी कोई सामान परचेज कर रही है fixed assets के रूप में, fixed assets कंपनी का पर्सनल संपत्ति होता है जो अपने यूज़ के लिए खरीदा जाता है, तो इस एंट्री को हम लोग टैली में कैसे करते हैं, आइए सीखते हैं। दोस्तों, ये एंट्री काफ़ी इंपॉर्टेंट है क्योंकि आपको यूट्यूब पे इस टाइप की एंट्री नहीं मिलेंगे कि टैली में fixed assets की एंट्री हम लोग कैसे करते हैं। आइए आज हम लोग फर्स्ट टाइम इसे समझते हैं और किस तरह से करते हैं, एक एक करके स्टेप बाय स्टेप देखते हैं। सबसे पहले हम किसी भी नाम से टैली में जाकर के कंपनी बना लेते हैं। इसके लिए क्रिएट में जाते हैं और एक एबीसी के नाम से ही हम एक कंपनी बना लेते हैं, इंडिया और स्टेट बिहार। फिलहाल हम इसे इंटर करके एक्सेप्ट कर लेते हैं। मेरे पास ये कंपनी एबीसी के नाम से जनरेट हो गई। अब हम आपको बताएंगे कि ये परचेज में F9 में हम लोग fixed assets की एंट्री कैसे करते हैं, जिसमें कंपनी आपकी परचेज के लिए मोबाइल, जनरेटर, एयर कंडीशन और इलेक्ट्रिक फिटिंग के कोई सामान है, तो ये सारे जो है आपको इतने पैसे के खरीदने हैं, छः हज़ार, बीस हज़ार, बीस हज़ार और पंद्रह हज़ार। कुल मिला के ये पैसे हो जाते हैं बीस, बीस, चालीस, पचपन और छः, इकसठ हज़ार रुपया। तो ये इकसठ हज़ार रुपया का कंपनी एक खरीदारी कर रही है fixed assets के रूप में, जिसकी एंट्री मुझे टैली में करनी है। तो हम टैली में जाते हैं। टैली में जाने के बाद हम यहाँ से अकाउंटिंग वाउचर में जाएंगे, इंटर करेंगे। इंटर करने के बाद परचेज खोलने के लिए हम यहाँ से F9 प्रेस करेंगे, परचेज खुलेगा। ये एंट्री डेबिट एंड क्रेडिट में होगा। इसके लिए हम एज वाउचर पे क्लिक करेंगे यहाँ से, तो ये मुझे डेबिट एंड क्रेडिट का स्क्रीन दिख जाएगा। हम यहाँ पे सप्लायर्स इनवॉइस नंबर डाल लेते हैं, डेट डाल लेते हैं। ये पैसा जो है हम कैश में देंगे या फिर चेक में देंगे, वो चीज़ पूछा जा रहा है। तो यहाँ पे जहाँ की बोला जा रहा है कि ये इशू जो चेक के थ्रू किया जा रहा है, मतलब ये जो खरीदारी है चेक के थ्रू है, तो हम यहाँ पे एक चेक के लिए बैंक का लेजर बनाएंगे। तो ऑल्ट सी हम यहीं पे करेंगे और लेजर बनाएंगे बैंक का। दोस्तों, बैंक का लेजर बैंक अकाउंट में जाएगा। जो मेरे बैंक का अकाउंट नंबर होगा हम यहाँ पे टाइप कर देंगे और इंटर करके डिटेल्स अगर डालना हो बैंक का तो हम यहाँ पे डाल भी सकते हैं और एक्सेप्ट कर लेंगे। अमाउंट डाल देते हैं इकसठ हज़ार रुपया हम बैंक का चेक काट रहे हैं, ठीक है, जिसमें मुझे कुछ सामान यहाँ पे परचेजिंग करनी है। इकसठ हज़ार रुपया इंटर करते हैं। इंटर करने के बाद fixed assets के कुछ सामान है जो डेबिट में जाएंगे, तो ऑल्ट सी करके हम यहाँ पे लेजर बनाएंगे एक मशीन का। इंटर करेंगे। इंटर करने के बाद मशीन का लेजर जो है वो fixed assets में डालेंगे, फिर इसे इंटर करके हम एक्सेप्ट करेंगे।
इंटर करके एक्सेप्ट करेंगे तो यहाँ पे इकसठ हज़ार का इकसठ हज़ार ले लिया, लेकिन इकसठ हज़ार का मशीन नहीं है। दोस्तों यहाँ पे एक प्रॉब्लम क्या आता है कि कभी-कभी ये परचेज के वाउचर में फिक्स एसेट ऑप्शन नो रहता है, जो अब अगर नया टैली में वर्क कर रहा है तो यहाँ पे आप अगर मशीन डालेंगे लेजर फिक्स एसेट का तो आएगा ही नहीं। किस सिचुएशन में नहीं आएगा तो हम एफ ट्वेल्व करते हैं और यहाँ पे फिक्स एसेट का एक ऑप्शन आपको दिखाई देगा, फिलहाल इसमें नहीं दिख रहा है तो press F twelve for more option दिख रहा है। एक बार फिर आपको एफ ट्वेल्व करना है तो यहाँ पे आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा allow expenses and fix assets in purchase voucher. ये ऑप्शन अगर हम नो कर देते हैं और कंट्रोल ए से सेव कर लेते हैं, फिर कंट्रोल ए कर देते हैं, तो यहाँ पे अगर हम एंट्री करते हैं फिर से एक बार बैक जा करके देखिए तो बैंक डाले तो यहाँ से हम फिर से वाउचर में जाते हैं, सप्लायर्स इनवॉइस नंबर डाल लेते हैं। बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है, समझने की चीज़ है। हम यहाँ पे बैंक डाल लेते हैं, बैंक डालने के बाद अमाउंट डालते हैं इकसठ हज़ार रुपया, इंटर करते हैं। इंटर करने के बाद आगे बढ़ेंगे तो मैंने यहाँ पे लेज़र बनाया है डेबिट में मशीन का, लेकिन ये लेज़र शो ही नहीं कर रहा है, आएगा ही नहीं, बिकॉज हमने परचेज के लेज़र में फिक्स एसेट को नो किया हुआ है या फिर एक्सपेंसेस का लेज़र नहीं हो सकता है, तो इसके लिए मुझे यस करने होंगे। हो सके अगर आप टैली में फर्स्ट टाइम काम कर रहे हो, पहले से आपने फिक्स एसेट को यस नहीं रखा है, तो ये ऑप्शन बाय डिफ़ॉल्ट नो ही मिलते हैं। तो आप क्या करें, आपके भी कंप्यूटर में अगर नहीं आ रहे हैं तो एफ ट्वेल्व प्रेस करें, फिर से एफ ट्वेल्व प्रेस करें, फिक्स एसेट वाले ऑप्शन को यस करें और यस करने के बाद कंट्रोल ए से सेव करें, फिर कंट्रोल ए से सेव करें। अब यहाँ पे तुरंत आपको मशीन दिख जाएगा। मशीन कितने का था, मशीन शायद नहीं था, देख लेते हैं क्या था। एयर कंडीशन है, मोबाइल है, इलेक्ट्रिसिटी है और एयर कंडीशन फिटिंग्स है। तो हम इसको यहाँ पे थोड़ा सा चेंज कर लेते हैं। मशीन को हम बैक स्पेस से जा कर के कंट्रोल इंटर करते हैं और इसको हम चलिए बना लेते हैं मोबाइल। मोबाइल फिक्स एसेट में तो जाएगा ही लेज़र, इंटर करते हैं। मोबाइल कितने का था, छः हज़ार का, तो छः हज़ार डाल देते हैं। फिर इंटर करेंगे, डेबिट बैलेंस आएगा। ऑल्ट सी करेंगे। मोबाइल के बाद हम एक बना लेते हैं, यहाँ पे जनरेटर था, इंटर करेंगे, फिक्स एसेट में जाएगा। जनरेटर था आपका बीस हज़ार रुपया का, तो हम यहाँ पे बीस हज़ार रुपया डाल लेते हैं। फिर इंटर करेंगे, डेबिट में फिर जाएंगे, इंटर करेंगे, ऑल्ट सी करेंगे, एसी था एयर कंडीशन, पूरा नाम आप लिख सकते हैं। फिक्स एसेट में डालते हुए इंटर करेंगे, बीस हज़ार का एसी था तो बीस हज़ार हम एसी के लिए डाल देते हैं। और लास्ट आइटम ऑल्ट सी करके बनाते हैं, जो इलेक्ट्रिक का था, इलेक्ट्रिक फिटिंग का था, शॉर्ट नेम लिख लेते हैं, इंटर करते हैं। ये भी फिक्स एसेट में जाएगा और इसे हम एक्सेप्ट करेंगे। तो ये सारे चीज़ आपके आ गए इकसठ हज़ार के। इंटर करेंगे और अगर नरेशन लिखना चाहते हैं तो लिख सकते हैं purchase of fix asset, purchase fix asset.
और एक्सेप्ट कर लेते हैं। तो ये आपका परचेजिंग का काम हो जाता है। अगर आप बैलेंस शीट देखेंगे बैक में जा करके तो यहाँ पे आपको बताया जाएगा कि अल्ट एफ वन प्रेस करेंगे डिटेल, तो देखिए यहाँ पे फिक्स एसेट के रूप में एसी, इलेक्ट्रिक फिटिंग, जनरेटर और मशीन यहाँ पे आपको दिखाई देगा। तो इस तरह से भी हम फिक्स एसेट की एंट्री आसानी से कर पाएंगे। तो दोस्तों जब भी आपको फिक्स एसेट की सामान परचेज करनी होती है तो आप इस तरह से परचेज के ऑप्शंस को यस करके फिक्स एसेट को आसानी से एंट्री कर पाएंगे। अदरवाइज आप इसकी एंट्री पेमेंट में भी कर पाएंगे, कोई दिक्कत नहीं है। तो दोस्तों अगर वीडियो अच्छा लगे तो एक लाइक कर दीजिए और मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। फिर मिलते हैं किसी अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, आपका दिन शुभ हो।